अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आ चुकी हूँ नई यूट्यूब वीडियो के साथ और आज की वीडियो में आपको मिलने वाली हैं बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही स्टाइलिश किड्स की ड्रेस कलेक्शन। ईद के हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त से डिज़ाइनर ड्रेसेस हैं जो कि आप छोटे छोटे पीसेस लेके आप बच्चों के बहुत ही ज़बरदस्त से डिज़ाइनर ड्रेसेस बना सकते हैं, प्रिंटेड फैब्रिक ले सकते हैं या फिर बड़े ड्रेसेस में से जो सिलाई करके साइड की कलियाँ बचती हैं उसमें से भी आप इस तरह के ड्रेसेस बना के फ़्रॉक बना सकती हैं, साथ में कोटी बना सकती हैं। इसमें आपको बहुत ही डिफरेंट से आइडियाज़ मिलने वाले हैं, बहुत ही डिफरेंट से कलेक्शन है, किड्स की ड्रेस कलेक्शन है, ईद के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन है। I hope कि आपको अच्छी लगे। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आपको किसी भी टॉपिक पर आइडियाज़ चाहिए तो मेरे चैनल का विज़िट कीजिए, इंशाल्लाह आपको हर टॉपिक पर आइडियाज़ मिलेंगे। फ्रेंड, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन में फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती हैं, ये ये डिज़ाइंस आपको कैसे लगते हैं ज़रूर बताया करें। आपका आपका फ़ीडबैक हमें मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ ज़रूर बताया करें कि आपको ये कलेक्शन कैसी लगती है। इसमें बहुत ही ज़बरदस्त से फैंसी ड्रेसेस भी हैं, हल्के फुल्के से ड्रेसेस भी हैं। ईद पर बच्चों के बहुत ज़्यादा ड्रेसेस बनाए जाते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी गंदे कर लेते हैं, इसलिए उनके पाँच पाँच छः छः ड्रेसेस भी बनाए जाते हैं। तो इसमें आप अगर ईद के लिए थोड़ा हैवी बनाना चाहती हैं इस तरह के भी आइडियाज़ मिल जाएंगे। अगर बहुत ही सिंपल कैजुअली ड्रेसेस बनाना चाहते हैं हल्के फुल्के से, उसके भी आइडियाज़ मिलेंगे आपको। बहुत ही स्टाइलिश ड्रेसेस में बहुत ही ज़बरदस्त सी कलेक्शन है। I hope कि आपको अच्छी लगे। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना फीडबैक दिया करें ताकि हमें पता चले आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है या नहीं। हम इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो लेके आते हैं ताकि आपको पसंद आए। प्लीज़ ज़रूर बताया करें और लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि दूसरों को भी फ़ायदा मिल सके। दूसरों को, अपनी फ्रेंड को, सिस्टर्स को, रिलेटिव्स में शेयर किया करें ताकि उनको भी अच्छे अच्छे आइडियाज़ मिलें। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कलेक्शन कैसी लगी है। वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिए और हमें भी दुआ में याद रखिए।